सब्सक्राइब इंटेलेक्ट्युल इंडीज, एंप्रेस दबैल इकन डिएवर जारा पसंद है हाँ, इस सांग वो लॉस के अंदर है, पर लॉंघ टम में वो बहुत ज़़ा प्रॉफिट में आएगे ये मुझे ऐसा लगता है क्योंकि जो basic need होती है किसी भी business की वो उस चीज को fulfill कर रहे है मैं आपको कहानी बताता हूँ भाई एक 20 साल का रड़का था रितेश अगरवाल नाम का वो पूरी इंडिया में travel कर रहा था तो उसने देखा कि भाई युजे सस्ते rooms अच्छे वाले नहीं मिलते rooms सस्ते होते हैं तो महापे facilities नहीं होती है और अगर facilities होती है तो उसके पैसे बढ़ जाते है तो उसने सोचा कि क्यों ना मैं एक ऐसा business शुरू करूँ तो उसने एक लाख रुपे की seed investments से मतलब एक लाख रुपे लगा के उसने आज 2900 करोण का empire खड़ा कर दी है और अगर देखा जाए तो यह सिर्फ company 2013 में ही चालू हुई थी तो इतनी जल्दी यह business कैसे वड़ा है हाँ investments मिली है investments की वज़े से बहुत ज़्यादा फायदा हुआ है investment की वज़े से सारे business बढ़ते पर आप बस business model भी होना चाहिए देखिए इन्होंने एक और चीज़ अच्छी करी जो कि मेरा माना है अगर आप अपने competition से लड़नी सकते हैं तो उसको acquire कर लो इन्होंने क्या किया एक zoo rooms करके company थी जो कि इनके ज़र सा model कर रही थी इंडिया के अंदर तो कि अब यह पूरी इंडिया के अंदर से लॉती company है इसलिए के इनको investment हाँ से मिल लाएगी अभी फिल्प कार्ड की तरह loss में नहीं जा रहे है करोड़ों करोड़ों रुपेक, 1000-1000 करोड़ों का loss नहीं हो रहा limited control के अंदर loss हो रहा है एक चीज होती है early check-in इन्होंने पूरी दुनिया के अंदर number one बंदे सबसे पहले बंदे मने कि जोनोंने early check-in लेकिया है मतलब basically इनको early check-in में first mover advantage भी है अब आप मैंसे जिन लोगों को नहीं पता early check-in का मतलब क्यों होता है बाई एक check-in का मतलब होता है condition यह है उनके बाद वहाँ पे room available होना अच्छी है अब यह नहीं है कि वहाँ पे कोई रहरास को धक्या मारके निकल निकल साले early check-in लेकिया बार ऐसा नहीं होगा मतलब वो अपनी पूरी कोशिश करेगे आपको room देने के तो चलिए भी इनके business model के बारे में बात करते है जैसे आपको पता इनका hotel है यह किसी ओर hotel को acquire करते है acquire का मतलब दो तरीके है मांगे चलिए आपका एक hotel चल रहा है यह क्या कहेगे कि भाई आप मुझे अपना एक room दे दो उस room को मैं अपने इसाब से बनाऊँगा और मैं आपको महीने के पैसे दूँगा इस room के मांगे चलिए आपके room का rate 2000 रुपे है तो आप मुझे यह room दे दो मैं अपने इसाब से सजाऊँगा तो आप मुझे कितने रुपे में दोगे तो बंदा भाईने की booking हो रही है तो डिसकाउंट के चकर में 800 रुपे का 200 रुपे का room दे जाता है calculation के लिए मांगे चलते है 1000 रुपे का room दे दिया अब क्या हुआ अगर यह 15 दिन booking रखते है room के अंदर 15 दिन खाली book करना है तो इनको no profit no loss पे आ जाएगे जैसी सोलवा देना आएगा इनका profit होना शुरू हो जाएगा हाँ इन्होंने जो investment करिये room सजाने वजाने में वो एक one time cost है दूसरा यह क्या करते है यह कहते है कि भाई आप negotiation वाली बाद है न यह क्या करते है इनकी team जाएगी नेगोशियर करने कुछ करेगी सर आपकी सारा खर्चा कर लो हम आपको margin देदेगी हम आपको commission देदेगी हम महीने के पैसे नहीं जात रहे जैसी हमारे पास कोई room का availability आएगी आप हमको room provide कीजी हम आपको dash commission देगी अब यह commission भाई 10% से लेगी 80% तक भी जाती है ऐसे मेरे सूत्रों ने बताया है मैं उसका नाम नहीं बता सकता तो आप side में कुछ news देख सकते हो यह देखिए इन्होंने zoo rooms को भी acquire किया है इन्होंने ऐसे ऐसे कुछ किया है यह देखिए यह इनके list of investors है किस-किस ने कितने round of funding में इनको पैसा दिये इनका business model future में profit में आने वाला है इनको losses दिन पर दिन कम हो जा रहे है तो यह business model अच्छा model है अब आप मुझे नीचे comment में बताईए कि यह business model अच्छा है या फिर नहीं है अगर देखिए OYO rooms को आप check करेगे OYO rooms is for innovation अगर आपको अपना business को survive करना है किसी भी condition के अंदर आपको innovation करना पड़ेगा वाई सबसे अची चीज़ है वाई 20 साल के लॉंडे ने कड़ी करी है अभी वो 23-24 साल का युगा होगा हमसे छोटा लॉंडा इतना बड़ा business का empire का बंदा बन चुका है तीन हजार करोड का business देखी कितना बड़ा business कड़ा कर दिया तो ठीक है दोस्तों इसके साथ ये वीडियो खतम होती है आशा करता हो को समया हुगी और आपको दिखे नीचे कमेंट में उसे पूछ लेना लाइक और शेर कर देना इस वीडियो को और मुझे जरूर बताना कि आप अगला business model किसके उपर चाहते हो माँ target भी रखता like और शेर का और आपको जैसा अच्छा लगे आप like कर सकते है तो ठीक है दोस्तों बाई, गुड़नाइट, शबागेर, खुदा आफिस गुड़ मॉर्णिंग, गुड़ आफ्टरू जब भी देख रहे हो